roku है गाइस वेलकोम बैक घुम भैक तो माई चैनल जैसे मिने आपको बताय its कि मैं जा रहा हूं मतलब मुझे ऐस नहीं लगता कि जो दिल से अबने कंस्कों को इटेंड करता है उन्होंने अपने कस्टमर्स को दिल से अटिंग किया है, बहुत अच्छे से सर्विस दिये, आपको ऐसे नहीं लगेगा कि यह बहुत से यहां के, बहुत सारे मतलब खरीदी की है, आप देख सकते हो, बहुत सारा सामान लिया है, पर वो क्या लिया है, हम लोग बताएंगे नहीं आप लोगों को, वो सर्प्राइज है, हम आपको बाद में बताएंगे, तो मैं इनका नंबर दाल रहा हूँ, अगर आपको भी अच्छा प्योर बान्नी कलेक्शन लेना है, तो आप इनके शॉप पर आ सकते हो, So guys, हम लोग अभी अजमेर के मार्कीट में घुम रहे थे, तो मुझे किसी ने बताया था कि यहाँ पर बान्नी का कलेक्शन बहुत अच्छा मिलता है, तो अभी हम लोग यहाँ पर आये है, शॉप पर बान्नी का कलेक्शन देखने के लिए, तो आप थोड़ा हम लोगों ने ड्रेसेज भी देखे बांद लीगे अब देख सकते हो हर टाइट के है जो हमको हेमन बाई बताएंगे कि मतलब कौन से टाइट के आपके पास है material हां हेमन बाई जानली एंक्वरियम है तरगा शेरिफ के पार धानमंदी के पास है जानली एंक देख सकते हो पूरे शॉप में तो इनको मैंने पूछा की रेंज कहां से शुरू होती है तो 300-400 से रेंज शुरू होती और 8-10,000 तक बांदनी के ड्रेस की रेंज जाती है तो आप अपके बजट के हिसाब से आओ और मतलब इनकी गैरेंटी भी है कि ये कलर नहीं जाएगा फर्स्ट आपको ड्राइ क्लीनिंग कराना पड़ेगा उसके बाद कलर जाएगा ही नहीं कि बहुत सारे हम बांदनी के ड्रेस लेते हैं तो उनका कलर फेड होता है जरगा गली में पढ़ता है जानवी एमपोरियम में ये शॉप का डीटेल्स डिस्क्रिप्शन में भी दाल रहा हो कुछ एंकोईरी रहेगी तो आप कॉल कर सकते हैं थेंक्यू स्वीट्स करीदे हैं यह बाबु भाई के शॉप से हम लोगों ने सोन हलवा लिया है और फिर हम लोगों ने यहां की अजमेर की स्पेशल मिठाई यह भी है फिर हम लोगों ने अंगूरी पेठे भी लि स्वीट्स अब देख सकते हो किते वेराइटीस के यहां पर स्वीट्स है और इन्होंने एक मैसेज दिया है दुकांदार होना भी कहां आसान है न किसी के ख्वाबों में मिलेंगे न किसी के अर्मानों में मिलेंगे हम हमेशा दुकान में मिलेंगे गर्मी सर्दी बरसात हमेशा दुकान में ही मिलेंगे। जमाने भर की खुशिया से अलग है हम, लोगों को लगता है गलत है हम, बीमार होकर भी ठीक रहते हैं, रती है तब्यत हमारी, कोई आजकल ऊचता भी नहीं है खेरियत हमारी, कभी माल छोड़ने, कभी बैंक या कभी ट्राफिक जाम में मिले तुम हमेशा आते रहना दोस्त हम हमेशा दुकान में ही मिलेंगे बारा मैने बाबु भाई आपको दुकान में ही मिलेंगे और जबी भी आप आओगे रफीक भाई और अबुबकर भाई आप जबी भी दुकान में आओगे तो बोलना भाई साब आप कैसे हो आपकी तब्यत कैसी है और फिर उसके बाद स्वीट्स करिजना लाई खुबकर बाई से बाई दुकान आप झाल झाल झाल